आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, यहाँ क्वेश्चन गिवन है। क्वेश्चन में क्या रखा है कि displacement of a particle moving in a straight line is written as follow. ठीक है, आपका डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन दे रखा है। अब बोला जा रहा है कि what is the possible acceleration of particle when particle is in a state of rest. Possible acceleration का वैल्यू क्या होगा जब आपका पार्टिकल कहाँ पे हो, जब आपका पार्टिकल रेस्ट पे हो उस टाइम पे एक्सेलरेशन का वैल्यू क्या होगा, that is asking from the question. Okay, सबसे पहले हमें जो डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन दे रखा है, x बराबर दे रखा हमारा टी क्यूब बाई थ्री है और माइनस का आपका है five t square by two है, प्लस का आपका सिक्स टी है और प्लस का आपका सेवन है। ओके, तो हमसे बोल रखा है कि सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग यहाँ से कि वेलोसिटी निकालेंगे। ओके, तो वेलोसिटी क्या होता है हमारा, rate of change of displacement होता है, अर्थात d x by d t होता है। तो सबसे पहले अगर इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आ जाएगा आपका three t square by three minus का आपका आ जाएगा ten t by two plus का आपका आ जाएगा सिक्स और प्लस का आपका आ जाएगा जीरो। ठीक, तो थ्री से थ्री कैंसिल, टू फाइव ज़ा टेन हो जाएगा। तो यहाँ से जो वैल्यू आएगा v का वो मेरा आ जाएगा टी स्क्वायर और आ जाएगा माइनस का फाइव टी और प्लस का आपका आ जाएगा सिक्स। और अब इसके बाद हम लोग अगर एक्सेलरेशन निकालेंगे तो acceleration is rate of change of velocity, मतलब d v by d t. तो टी स्क्वायर को अगर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो टू टी आएगा, माइनस फाइव टी को करेंगे तो माइनस का फाइव आएगा और सिक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो जीरो आ जाएगा ना। तो एक्सेलरेशन जो हमारा यहाँ से आ गया, ए का वैल्यू जो हमारा आ गया that is two t minus का फाइव आ गया। ओके, ए का वैल्यू हमारा आ गया टू टी माइनस का फाइव। अब नेक्स्ट पॉइंट में हमें करना क्या है कि हमसे बोल रखा है कि एक्सेलरेशन का वैल्यू क्या होगा जब आपका पार्टिकल रेस्ट पे हो, मतलब वेलोसिटी जीरो हो। ठीक है, तो एट रेस्ट में क्या कह सकता हूँ, रेस्ट पे आपका v का वैल्यू क्या होना पड़ेगा, जीरो होना पड़ेगा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ टी स्क्वायर माइनस का फाइव टी प्लस का six and it will be equal to zero. तो अगर यहाँ से इसको सॉल्व करें तो इसको मैं लिख सकता हूँ थ्री टी माइनस का टू टी प्लस का six and it will be equal to zero. ठीक, तो यहाँ से अगर देखें तो टी को अगर मैं कॉमन निकालूँ तो आ जाएगा टी माइनस का थ्री और माइनस टू कॉमन निकालेंगे तो यहाँ से जाएगा टी माइनस का three and it will be equal to zero. तो यहाँ से जो टी का वैल्यू आ जाएगा वो आपका आ जाएगा दो और एक आ जाएगा तीन ना। तो हम लोग चेक कर लेते हैं कि दो और तीन पे एक्सेलरेशन का वैल्यू क्या है। तो t is equal to two पे अगर चेक करेंगे तो एक्सेलरेशन हमारा आ जाएगा टू इंटू का टू माइनस का फाइव, मतलब कि फोर माइनस फाइव करेंगे तो माइनस का one metre per second square आएगा। और t is equal to अगर थ्री पे चेक करेंगे तो एक्सेलरेशन का वैल्यू आ जाएगा आपका टू इंटू का थ्री और माइनस का फाइव। ठीक, तो सिक्स माइनस का फाइव करेंगे तो आपका आ जाएगा one metre per second square. Okay, तो माइनस वन और वन मतलब कि ए और बी आपके दोनों के दोनों ऑप्शन सही हैं। ओके, तो ए और बी आपके दोनों सही हैं। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।